आज मैं बहुत ही बढ़िया सी recipe लेके आई हूँ, जो snacks बनाएँगे हम दूध से बनाने वाले हैं और उसके साथ suji से। दो चीज़ों से इतनी अच्छी snacks बनेगी, इसमें ना ही सोडा है, ना ही बेकिंग पाउडर और ना ही इनो। इसे आप टिफ़िन बॉक्स में डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो आइए इसे बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena's kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे तीन कप दूध। आप किसी भी कप, कटोरी, ग्लास, किसी भी चीज़ का मेज़रमेंट कर सकते हैं। मैंने यहाँ तीन कप दूध लिया है। गैस की फ्लेम को अभी हमें स्टार्ट नहीं करना है, गैस की फ्लेम ऑफ रखना है। अब इसमें डालेंगे डेढ़ कप suji. suji आप बारीक मोटी कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ डेढ़ कप suji ली है सेम कटोरी के मेज़रमेंट से। अच्छे से मिक्स कर लिया है। ठंडे में ही मिक्स करना है, गर्म नहीं करना है। अभी मैंने यहाँ गैस की फ्लेम को स्टार्ट नहीं किया है। सबसे पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दूध में suji को। अब मैंने यहाँ गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब हम लो फ्लेम पर और मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए कुक करेंगे। इसे हमें छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू चलाते रहना है, लम्स नहीं गिरना चाहिए। एक चम्मच डालेंगे इसमें red chilli flakes. Red chilli flakes देखने में भी खूबसूरत लगती है और खाने में भी अच्छा लगता है, टेस्ट अच्छा आता है। अब कंटिन्यू चलाते हुए मैंने यहाँ हल्का थिक कर लिया है। अब एक चम्मच इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए और कुक करेंगे। ये देखिए अच्छे से डो फॉर्म में आ गया है। आप देख सकते हैं स्पैचुला में उठा के हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ स्पैचुला को उल्टा कर दिया है, डो बिल्कुल नीचे नहीं गिर रहा है, अच्छे से सेट हो गया है। अब नीचे उतारेंगे। नीचे उतार के एक प्लेट पे रख लेंगे। प्लेट में डालने के बाद इसे जब ये हल्का गर्म रहे, थोड़ा ठंडा हो जाए, तब इसे हम हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। सबसे पहले हम मसाला रेडी कर लेते हैं। चार हरी मिर्ची ली है मैंने यहाँ स्पाइसी वाली, एक टुकड़ा अदरक डाल लिया है टुकड़े करके, पंद्रह से सोलह कड़ी पत्ता इसमें हम डाल देंगे। मिक्सी के जार में डाल के एक चम्मच डालेंगे इसमें पानी। पानी बिल्कुल थोड़ा सा डालना है हमें ग्राइंड करने के लिए। इसे हम ग्राइंड करेंगे। ये देखिए पेस्ट हमारा रेडी हो गया है। ग्रीन चिली का पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। साथ में हमें लेना है इसमें कॉर्नफ्लोर पाउडर। इसकी जगह आप अरारोट ले सकते हैं, हाफ कप लेना है। सेम कटोरी के मेजरमेंट से हाफ कप मैंने कॉर्नफ्लोर ले लिया है। टेस्ट के अनुसार डाल देंगे हम इसमें नमक। अब सभी चीज़ों को हमें अच्छे से इसमें मिक्स करना है। डो हमारा ठंडा हो गया है, इस पर हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा डो हमारा लग गया है। हल्का तेल लगाएँगे हाथ में और इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएँगे। जैसे हम छोटे-छोटे रसगुल्ले बनाते हैं वैसे ही छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे हल्के हल्के हाथों से। ये देखिए सभी बॉल्स मैंने यहाँ बना के रेडी कर लिया है। हल्का सा ऑयल लेके सभी बॉल्स पर इस तरह से लगा देंगे।
सभी बॉल्स में ऑयल हमने लगा लिया है। मैंने यहाँ एक छलनी ली है स्टीम करने के लिए, इसके ऊपर भी मैंने ऑयल लगा लिया है। बॉल्स को हम स्टीम करने के लिए छलनी में डालेंगे। आधे ले रही हूँ। सबसे पहले बॉईल हो गया है पानी। पानी बॉईल होने के बाद छलनी को हम इसके ऊपर रख देंगे और ढककर हमें हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए स्टीम करना है। पाँच मिनट के बाद चेक करेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी है। अब इसे हम नीचे उतार के ठंडा करेंगे। ये देखिए मैंने नीचे उतार लिया है और अच्छे से ठंडे भी कर लिए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कितने स्पॉन्जी हैं। ये देखिए बिल्कुल रसगुल्ले जैसे दबा के देखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी। अब हम तड़का रेडी करेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, इसमें मैं वन टेबल स्पून ले रही हूँ बटर और वन टेबल स्पून ले रही हूँ ऑयल। मैं यहाँ दोनों चीज़ आधा आधा ले रही हूँ। आप चाहे तो दो चम्मच बटर ले सकते हैं, दो चम्मच ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ दोनों चीज़ बराबर मात्रा में ली है, एक चम्मच बटर, एक चम्मच ऑयल। एक चम्मच डालेंगे इसमें लहसुन बारीक कटा हुआ, एक मीडियम साइज का प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ और दो मिनट के लिए कुक करेंगे। प्याज कुक हो गया है। अब इसमें बारीक कटी हुई एक मीडियम साइज की गाजर डाल देंगे और हल्का सॉफ्ट होने तक कुक करना है। हल्का सा सॉफ्ट, थोड़ा क्रंची रहना चाहिए। अब इसमें डालना है हमें कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर। ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं रहती है, कलर अच्छा आता है। और एक चम्मच लेंगे पाव भाजी मसाला, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मसाले को अच्छे से इसमें मिक्स करना है। पाव भाजी मसाले का इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब सभी जो बॉल्स हमने रेडी करके रखी है इसमें डाल देंगे। सभी बॉल्स डालने के बाद अब इसमें डालना है हमें टेस्ट के अनुसार नमक। नमक आप देख के डालिए, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। बॉल्स में भी नमक है। एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी क्रश करके और सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है और दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। ये देखिए कितने अच्छे बॉल्स हमारे बनकर रेडी हो गए हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्पॉन्जी बने हैं। इसे हम नीचे उतार लेते हैं और प्लेट में डाल लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया बॉल्स बनकर रेडी हुए हैं। आप देख सकते हैं इसके आगे आपको पास्ता और नूडल्स सब फीके लगेंगे और बहुत ही हेल्दी भी है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर recipes के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।